Hello hi good evening friends कैसे हैं आप सभी लोग? मैं अपनी इस वीडियो में बात करने वाला हूँ अधिगम अशक्तता को लेकर। ये एक बाल विकास का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है, एक महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि सी टेट में हर बार नॉर्मली जिसमें से दो चार क्वेश्चन पूछ ही लिए जाते हैं। जिन्होंने पहले सी टेट दिया हुआ है वो इस टॉपिक से पूरी तरह वाकिफ़ भी होंगे। तो आज मैं छोटे से पॉइंटों में इन चार पांच पॉइंटों को काफ़ी इजी तरीके से क्लियर कर दूंगा छात्रों के। अधिगम अशक्तता, अधिगम अशक्तता के बारे में बात करते हैं हम। कुछ छात्र पढ़ने लिखने, मौखिक अभिव्यक्ति, शब्दों की वर्तनी करने, गणित एवं तर्क शक्ति को समझने आदि में अशक्तता अथवा कमज़ोर होते हैं। इस प्रकार की अशक्तता को ही अधिगम अशक्तता कहा जाता है। अधिगम अशक्तता यानी कि स्टूडेंट में पढ़ने में, लिखने में, बोलने में या लिखने में कोई कमी होती है, उसे अधिगम अशक्तता कहते हैं बाल विकास की भाषा में। अब हम बात कर लेते हैं इसमें जो दो चार पॉइंट हैं अपने, जैसे कि डिस्क डिस्कैलकुलिया। डिस्कैलकुलिया है जिसमें बच्चों को गणित को समझने में कठिनाई होती है। डिस्कैलकुलिया जैसे कि सबसे ही आप समझ सकते हैं, डिस्कैलकुलिया का शब्द आप अपने भाव में प्रकट कर रहा है कि डिस्कैलकुलिया यानी कैलकुलिया यानी कैलकुलेटर करना, जिसमें बच्चे गणित को समझने में कठिनाई करते हैं। दो को चार और जो आपका क्या है ग्यारह और एक और इक्कीस जैसी संख्याओं को समझ नहीं पढ़ पढ़ते हैं। उस जो रोग होता है उसे हम डिस्कैलकुलिया कहते हैं। ये छः से चौदह वर्ष के बच्चों में ज़्यादातर देखने को मिलता है। दूसरा है हमारा डिस्टीमिया। यह है गंभीर तनाव की अवस्था, चिंतित रहना। डिस्टीमिया से हमारा अभिप्राय है जिसमें बच्चा भयभीत रहता है, गंभीर तनाव की अवस्था यानी चिंतित रहता है, सोच विचार करता रहता है, जिसे डिस्टीमिया कहा जाता है। तीसरा है हमारा डिसमोर्फिया। डिसमोर्फिया में छात्र को अपने अंगों के प्रति भ्रम हो जाता है कि उसके अंग छोटे हैं, बड़े हैं, इस प्रकार वो चिंता में रहता है, हमेशा चिंतित रहता है, तो उस रोग को डिसमोर्फिया कहा जाता है बाल विकास की भाषा में। दूसरा है हमारा डिसग्राफिया। डिसग्राफिया जैसे कि अपने शब्द से ही अपना रूप स्पष्ट कर रहा है, डिसग्राफिया यानी ग्राफ, यानी ग्राफ जो होता है हमारा लिखने से संबंधित होता है। तो लिखने संबंधी अशक्तता को यानी कि लिखने संबंधी कमजोरी को जिसमें बच्चा ठीक प्रकार से लिख नहीं पाता, उसे डिसग्राफिया कहा जाता है बाल विकास की भाषा में। तो ये ये क्लियर कर लीजिएगा, डिसग्राफिया यानी लिखने संबंधी। अब आ जाता है हमारा एक पॉइंट है इसमें अफेजा, मौखिक रूप से सीखने की अभिव्यक्ति में कठिनाई। अफेजा मौखिक रूप से यानी कि कोई छात्र किसी वर्ड को क्लियर सही तरीके से बोल नहीं पाता है, अटक जाता है, बीच में हकलाता है, तो उसे अफेजा कहा जाता है। दूसरा हमारा एक पॉइंट है नेक्स्ट इससे अगला dyslexia.
डिस्क्लेसिया है हमारा पठन विकार, जो बी को डी और से को वैस लिखता है, यानी कि जो हमारा dyslexia है इसमें पठन विकार है। ये एक पढ़ने की सम, पढ़ने की जो समस्याएं होती हैं वह इसमें आती हैं। इसमें छात्र जो है बी को डी पढ़ता है, एस से को बास पढ़ता है, ये उस प्रकार की समस्या है। इससे नेक्स्ट है हमारा अप्रेक्सिया, इसमें है शारीरिक विकार। शारीरिक विकार मस्तिष्क में क्षति के कारण होता है, जैसे किसी दुर्घटना के कारण या किसी बीमारी के कारण यह रोग छात्र में उत्पन्न होता है। और इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।